तुम्हारे लिए और एक पहेली है, एक ऐसा उपकरण जो गायक हर समय इस्तेमाल करते हैं, किंतु उसे देख नहीं पाते हैं। क्या तुम अनुमान लगा सकते हो? इसे स्वर तंतु कहते हैं। कितना भी प्रयास कर लो, किंतु तुम अपने स्वर तंतु को देख नहीं सकते। तुम महसूस कर सकते हो। जब कोई व्यक्ति बोलती है अथवा गाती है, तब स्वरतंतु किसी ध्वनि के डिब्बे में रखे हुए रबड़ की तरह कंपित होते हैं। यदि तुम बोलते समय या गाते समय गले के हड्डी जैसे भाग पर हाथ रखोगे, तब तुम्हें कंपन का अनुभव होगा।
आज गोरे आके लूट गए। बदल रही है आज ज़िंदगी की चाल ज़रा, इसी बहाने क्यों न मैं भी दिल का हाल ज़रा सवार।
तुम्हारे स्वरतंतु का आगे वाला भाग उससे जुड़ा होता है। जब तुम बोलते हो, तब यह कंपन उस हड्डी तक स्थानांतरित होते हैं। हम ध्वनि का निर्माण कैसे करते हैं, ये देखने के लिए इस एनिमेशन की सहायता लेंगे। फेफड़ों से हवा वायु नलिका के मार्ग से बाहर आती है और स्वरयंत्र में जाती है। स्वरयंत्र की बहुत गहराई में स्वरतंतु होते हैं, जिसे आवाज़ की डिबिया कहते हैं। इन स्वरतंतु के तीन मुख्य कार्य होते हैं। वायु नलिका को किसी कणों के कारण गले में अटकने से बचाना, हमारे फेफड़ों में हवा के वहन को नियमित करना, बोलते समय ध्वनि का निर्माण करना। हवा के कारण स्वरतंतु कंपित होते हैं। जब स्वरतंतु कंपित होते हैं, तब वह वैकल्पिक रूप से हवा को फंसाते हैं और छोड़ते हैं। हर प्रसारण हवा का एक कश स्वरयंत्र में छोड़ता है। हर हवा का कश ध्वनि तरंग की शुरुआत होती है। स्वर यंत्र से होकर जाते समय वह बढ़ती है। जब वह मुँह से बाहर आती है, तब वह आवाज़ की तरह सुनाई देती है। जब हम श्वसन करते हैं, तब मांसपेशियों की एक जोड़ी स्वर तंतुओं को फैलाती है ताकि हवा आसानी से फेफड़ों में जा सके। ध्वनि के निर्माण के समय बंद स्वरतंतु के विरुद्ध फेफड़े हवा फूंकते हैं, किंतु निगलने के समय जितना बल होता है उससे कम मात्रा में फूंकते हैं। जब हम सांस रोक के रखते हैं, तब स्वरतंतु बंद होते हैं। जब हम श्वसन करते हैं, तब स्वरतंतु खुले होते हैं। तुम्हारी आवाज़ किसी भी व्यक्ति के आवाज़ के जैसी नहीं होगी, वह एकमेव होती है।
जिस प्रकार हमारी विशेषताएँ एक दूसरे से अलग होती हैं, वैसे ही स्वर तंतुओं के आकार की विविधता के कारण कई श्रेणी के सुर, तान, स्वरमान तैयार होते हैं। इसी कारण हर आवाज़ एकमेव होती है। हर व्यक्ति की आवाज़ की ध्वनि पूर्णतया एकमेव होती है। यह केवल एक व्यक्ति के स्वर तंतुओं के आकार और रचना के कारण ही नहीं, बल्कि बाकी के शरीर, विशेष रूप से उनकी स्वर नलिका के आकार पर भी निर्भर करता है। छाती, गला, जीभ का स्थान और उससे जुड़े हुए बाकी के मांसपेशियों का तनाव इत्यादि बदल सकते हैं। इसमें से कोई भी बदलाव स्वरमान, आवाज़ की तीव्रता अथवा स्वर के बदलाव का कारण बन सकता है। फेफड़ों में हवा का बहाव बढ़ाकर अथवा स्वरतंतुओं से प्रतिरोध बढ़ाकर आवाज़ की तीव्रता बढ़ाई जा सकती है। और इस चक्र के दौरान वह दूर ही रहते हैं। इसके कारण प्रस्तुत ध्वनिदाब तरंग का आयाम बढ़ता है। महत्वपूर्ण बात यह कि जब तुम कानाफूसी करते हो, तब स्वरतंतु कंपित नहीं होते हैं। याद रखो कि स्वर यंत्र की मांसपेशियाँ स्वर तंतु को कंपन के लिए स्थान पर रखती है। स्वरमान निर्माण करने के लिए वह स्वयं कंपित नहीं होती। जब तुम छोटे होते हो, तब तुम्हारे स्वर तंतु छोटे और पतले होते हैं। तुम्हारी आवाज़ ऊँचे स्वरमान की होती है। जब तुम बड़े हो जाते हो, तब वह बड़े और मोटे बनते हैं। इसलिए तुम्हारी आवाज़ गहरी बन जाती है। जब तुम ऊँचे सुर में गाते हो, तब स्वर तंतु तन जाते हैं, ज़ोर से कंपित होते हैं। जब तुम मंद स्वर में गाते हो, तब स्वर तंतुओं को आराम मिलता है और वह अधिक धीरे से कंपित होते हैं। गायिकाओं की आवाज़ अधिक होती है, क्योंकि उनके स्वर तंतु पुरुषों के स्वर तंतुओं से छोटे होते हैं। स्त्री और पुरुषों के स्वर तंतुओं के आकार में फ़र्क होता है। वर्धित पुरुष की आवाज़ सामान्यतः कम स्वरमान की होती है और स्वरतंतु बड़े होते हैं।
Let's hear Sa in low pitch, high amplitude.
पुरुषों के स्वरतंतु 17 मिलीमीटर से 25 मिलीमीटर तक लंबे होते हैं। स्त्रियों के स्वरतंतु 12.5 मिलीमीटर से 17.5 मिलीमीटर तक लंबे होते हैं। वह मोती सफ़ेद रंग के होते हैं। स्त्रियों के स्वरतंतु पुरुषों के स्वरतंतुओं से अधिक अधिक सफ़ेद होते हैं। ध्वनि का स्वरमान हर्ट्स में गिना जाता है। यह एक सेकंड में तरंग ने पूर्ण किए हुए चक्रों की संख्या होती है। छोटे स्वरतंतु वाली गायिकाएँ 1046 हर्ट्ज तक गा सकती है, जबकि पुरुषों की आवाज़ केवल चार हर्ट्ज तक ही जा सकती है।
भारी वस्तु उठाते समय स्वरतंतु एकत्र आते हैं। यदि स्वरयंत्र से हवा बाहर नहीं निकल पाए तो धड़ में अधिक दबाव निर्माण होता है और कठिन कार्य के लिए अधिक प्रतिरोध निर्माण होता है। इसी कारण भारी वस्तु उठाने के बाद तुम्हें घुरघुर सुनाई देती है। यह हवा ही होती है जो कार्य के समय स्वरतंतु के नीचे दब जाती है और कार्य समाप्त होने पर एकदम से बाहर आ जाती है। सारांश, हमने सीखा कि मानव कैसे स्वरतंतुओं का उपयोग करके ध्वनि का निर्माण करता है। स्वरतंतुओं का वास्तविक कार्य समझने के लिए व दृष्टिगोचर करने के लिए हमें एनिमेशन ने सहायता की। चुनौती, ऐसे अंग्रेजी अक्षर ढूंढो जिनके लिए हमें स्वरतंतु का उपयोग नहीं करना पड़ता है।